हापुड़ के थाना पिलखुआ कोतवाली क्षेत्र के रामपुरा में नशेड़ी पति ने मामूली विवाद में अपनी पत्नी की गला रेत कर हत्या कर दी और मौके से फरार हो गया। बताया जा रहा है कि शनिवार की सुबह दीपक ने अपनी पत्नी लक्ष्मी का चाकू से गला रेत दिया और हत्या करने के बाद हत्यारा पति दीपक मौके से फरार हो गया। हत्या की सूचना चलते ही क्षेत्र में सनसनी फैल गई। मोहल्ले वासियों ने डायल 100 पर पुलिस को सूचना दी। पिलखुआ कोतवाली क्षेत्र की घटना सूचना मिलते ही कोतवाली प्रभारी अश्विनी कुमार मैफोर्स के घटनास्थल रामपुरा में पहुंचे और शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया।
सोए।
क्या हुआ माता जी आपकी बहू के साथ में?
कुछ नहीं हुआ बहू के साथ में दूध लेने गई हूँ, मुझसे कह रहा तो दूध लेने जा चली जा।
फिर क्या हुआ उसके बाद?
मैंने आकर देखा तो मैंने कि लक्ष्मी तो उठ जा, उठी ना, देखा तो वो खून में लिपत हो रही है भैया रे।
तो किसने मारा इसको?
दीपक नहीं मारा
दीपक कौन है?
मेरा बेटा।
ये मोहल्ला रामपुरा में दीपक नाम के लड़के ने अपनी पत्नी की हत्या आज सुबह प्रातः 6 बजे कर दी है। और ये अभी 2 साल पूर्व शादी हुई थी इसकी, दीपक की। अभी परिवार के लोग आए नहीं हैं, परिवार के लोगों से तहरीर मिलने के बाद ही कार्रवाई की जाएगी। अभी पोस्टमार्टम के लिए बॉडी भिजवाई है, अभी जांच की जा रही है, बाकी कार्रवाई बाद में की जाएगी।
सर एक लेटर मिला है, उसका क्या क्या है लेटर में?
अब लेटर के उसके जो है जांच पड़ताल की जा रही है, उसके आधार पर अभी 2 साल हुए हैं शादी को, तो दोनों चीज़ देखनी है क्या है, सब देखना है।
सर आरोपी की गिरफ्तारी हुई नहीं हुई?
गिरफ्तारी शेष है, अभी प्रयास किया जा रहा है।
CRIME STORY के लिए उत्तर प्रदेश के हापुड़ से रियाज अहमद की रिपोर्ट।